Slightest का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Slightest जो है वो स्लाइट का सुपरलेटिव एडजेक्टिव होता है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा स्लाइट होता है उसे हम Slightest कहते हैं। और स्लाइट का अर्थ होता है थोड़ा, अल्प, हल्का, हल्का सा, थोड़ा सा, मामूली सा, मामूली, तुच्छ, कमज़ोर, स्पष्ट, साधारण, पतला या निर्बल। तो जो सबसे ज़्यादा थोड़ा, सबसे अल्प, सबसे हल्का, सबसे मामूली, सबसे कमज़ोर या सबसे निर्बल जो होता है उसे हम Slightest कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हल्का सा स्पर्श अलार्म को बंद कर देगा तो आप कहेंगे the slightest touch will set off the alarm. The slightest touch will set off the alarm. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह जरा सी बात पर नाराज़ हो जाती है तो आप कहेंगे she takes offence at the slightest thing. She takes offence at the slightest thing. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने छोड़ने के लिए थोड़ा सा भी झुकाव नहीं दिखाया तो आप कहेंगे he did not show the slightest inclination to leave. He did not show the slightest inclination to leave.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।